अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। तो जनाब शुरू करते हैं आज का व्लॉग। तो यहाँ पे मैंने ना एक पार्सल ऑर्डर किया हुआ था, तो ये ना बॉडी स्प्रे मंगवाया था, एक ही चाहिए था। तो मैंने तो अपनी तरफ से ना लेडीज़ बॉडी स्प्रे ऑर्डर किया था, लेकिन उन्होंने ना वो भेज दिया मुझे जेंट्स वाला नहीं जो होता फोग, वैसे मेरा फेवरेट है। वैसे जो नॉर्मल होते हैं ना ब्रांड के अलावा, वैसे तो जे डॉट का मुझे बड़ा पसंद है, तो वो ख़त्म हो गया था मेरा, तो मैंने <laughs> लेडीज़ मंगवाया। वो जो ब्लू कलर में होता है ना वो लेडीज़ होता है, ये जेंट्स वाला उन्होंने भेज दिया। मैंने कहा अब ये क्या करूँगी मैं, फिर मैंने कहा चलो मैं अपने हस्बैंड को दे दूँगी, वो लगा लेंगे। वैसे वो भी ब्रांड से कम लगाते ही नहीं हैं, उनको भी ब्रांड्स के ही अच्छे लगते हैं। तो खैर यहाँ पे अभी मैं बना रही थी नाश्ता, और कल मैंने आप लोगों के साथ ना मिनी व्लॉग भी शेयर किया था, आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा पसंद किया, उसके लिए बहुत ज़्यादा शुक्रिया। और इंशाल्लाह अब कोशिश किया करूँगी कि एक दिन मिनी व्लॉग और एक दिन लंबा व्लॉग <laughs> जैसे आज मैं लंबा व्लॉग शेयर कर रही हूँ, उसके बाद अगले दिन जो है वो मिनी व्लॉग शेयर किया करूँगी। तो बस यहाँ पे नाश्ता वगैरह कर लिया था, और ये वीकेंड की रूटीन आज मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ, क्योंकि वीकेंड गुजर चुका है, अब मंडे आ चुका है और मंडे से आपको पता है वर्किंग डे स्टार्ट हो जाते हैं। तो उसके बाद मैंने अपने मसालों को रिफ़िल करना था, वो काम शाम सारा किया। ये मैंने मिनी व्लॉग में शेयर किया था, अभी मैं इसलिए नहीं शेयर करी क्योंकि ऑलरेडी ये सब कुछ मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दिया है, और masala Box ka link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और उसके बाद मैंने बनाना था आज केक। कल मैं अब्बू जी से मिलने गई थी ना, तो अब्बू जी मुझे कह रहे थे कि आपने बेटा केक नहीं बनाया। मैंने कहा मैं कल इंशाल्लाह आपके लिए बना के भेजूँगी। तो वो दरअसल उधर गए हुए हैं ना, बाजी की तरफ ही रह रहे हैं आजकल। तो मैंने आपके साथ शेयर किया था ना कि ईद उधर ही करनी थी ना, तो फिर वो उधर ही रह गए थे। अक्सर आप लोग कमेंट्स में पूछते रहते हैं कि वो अभी आप लोगों के पास क्यों नहीं रहते हैं, वो उधर क्यों रहते हैं। आप लोगों के इतने सवाल आते हैं, आप लोगों को पता है मैं अपनी प्राइवेसी, अपनी प्राइवेट बातें जो होती हैं ना वो नहीं शेयर करती, लेकिन ये मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया हुआ था कि हम यहाँ पे क्यों शिफ्ट हुए, अब्बू जी वाला सारा मामला आपके साथ शेयर किया था, तो इसलिए मुझे इसका जवाबदेह होना पड़ता है आप लोगों के सामने। एक्चुअली जो बुज़ुर्ग होते हैं ना, उनका जहाँ दिल लगता है ना वो वहीं रहते हैं, उनके साथ हम ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं कर सकते और ना ही हमें करनी चाहिए। तो वैसे तो हम जब से शिफ्ट हुए हैं वो हमारे हमारे पास काफ़ी अर्सा माशाल्लाह से रहे हैं, तकरीबन छः सात महीने तो वो रहे हैं, हमें तो एक साल हो गया शिफ्ट हुए यहाँ पे। तो चले हम कहते हैं कि हमारा <laughs> आने का थोड़ा मकसद तो पूरा हुआ है, वरना हम यही सोचते थे कि हमारे आने का कोई मकसद नहीं पूरा हुआ। और आप लोग अक्सर कमेंट्स में ये भी कहते हैं कि आप लोग जो है आप लोगों ने गलत डिसीजन लिया, आपने इतना लॉस किया, ये वो, ये वाकई ये तो हुआ था, वो ये वाकई गलत डिसीजन था, हमें सोच समझ के डिसीजन लेना चाहिए था। एक्चुअली ये मेरे हस्बैंड और उनकी फैमिली का डिसीजन था, इसके <laughs> इस बारे में मैं मज़ीद आप लोगों के साथ डिस्कस नहीं करना चाहती, ये हमारा पर्सनल मैटर था। और ख़ैर नुकसान तो काफ़ी हुआ जब हम शिफ्ट हुए ना, छः सात लाख हमारा लग गया था, क्योंकि हम लोगों ने काफ़ी सामान भी ख़रीदा था, फिर शिफ्टिंग का खर्चा बहुत ज़्यादा एक्सपेंस हो गया था। तो जब अब हम वापस जाएंगे तो तब भी आपको पता तीन चार लाख तो हमारा खर्चा फिर भी हो ही जाना है। तो इतने में तो बंदा गाड़ी ले लेता है या फिर छोटा मोटा प्लाट भी ले लेता है। चले खैर कोई बात नहीं, अगर नसीब में होगा ये सब कुछ हमें फिर भी मिल ही जाएगा।
तो बस अभी हम शिफ्टिंग करेंगे और जाके इंशाल्लाह जो है मेरे हस्बैंड जॉब वगैरह कोई ढूंढेंगे और मैं भी अपना काम स्टार्ट करूँगी, क्योंकि यहाँ आने के बाद ना हमारा काफ़ी लॉस हुआ था। मेरे हस्बैंड का काम बंद हो गया यहाँ पे जब शिफ्ट हुए दो तीन माह के बाद, और उसके अलावा मेरा फ़ेसबुक का पेज बंद हो गया। मुझे अच्छी खासी वहाँ से ना अर्निंग आती थी, मेरा पेज मोनेटाइज था फेसबुक का, उसको भी डीमोनेटाइज साल होने वाला हो गया, डीमोनेटाइज हो गया हुआ है यहाँ आने के बाद हुआ। इसके अलावा और भी हमारे ना बहुत ज़्यादा नुकसान हुए हैं जो मैंने आप लोगों के साथ कभी शेयर ही नहीं किए और मुझे अच्छा नहीं लगता कि हर बात मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ। ये जो शिफ्टिंग वाली बात थी ये क्योंकि ऑलरेडी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी थी, तो इसलिए मैं आप लोगों को ये सब कुछ मैंने बताया। लेकिन अब मैं नेक्स्ट जो भी होगा हमारा जो भी डिसीजन होगा वो भी मैं इंशाल्लाह आप लोगों को बता दूँगी। तो फ़िलहाल तो अभी इधर ही हैं, अभी तीन चार माह लगेंगे, सर्दियों के स्टार्ट से जाएंगे, क्योंकि अभी हमारे पास इतना पैसा नहीं है कि हम शिफ्ट कर सकें। आपको पता है शिफ्टिंग पे तीन चार लाख रुपया खर्चा हो जाता है। एक्चुअली जो हम बुज़ुर्ग होते हैं ना उनको रौनक मेला चाहिए होता है। हमारे घर में रौनक मेला नहीं है। मैं अपने काम लगी रहती हूँ, मेरे हस्बैंड भी अपने काम लैपटॉप पे होते हैं, वो कुछ ना कुछ सर्च कर रहे होते हैं या अपनी जॉब ढूंढ रहे होते हैं। वैसे तो वो अब्बू जी के रूम में ही रहते हैं, दिन रात रहते थे और उनके पास ही होते थे, लेकिन अब्बू जी को ना रौनक मेला पसंद है, कभी वो आ गया चला गया, बच्चे अभी यहाँ स्कूल चली जाती थी। हमारे घर में ना बिल्कुल खालीपन होता है, रौनक नहीं होती, तो उनको आदत है रौनक मेले में बच्चे हों जहाँ पर आना जाना लगा हो, और ये ये सब कुछ तो यहाँ पर हमारे घर में होता नहीं है, तो इसलिए वो यहाँ पर उनको उनका दिल नहीं लगता। वो कहते हैं कि मुझे तन्हाई फ़ील होती है। वैसे तो हमने उनको बहुत फोर्स करके यहाँ पे काफ़ी अरसा रखा भी है, छः सात माह रहे हैं वो हमारे पास। जब हम शिफ्ट हुए थे तीन चार माह तब रहे थे और तीन चार माह अभी भी रह के गए हैं, वो रोज़ों में ही वो उधर गए हैं। लेकिन अब वो आते ही नहीं हैं। हम जब भी जाते हैं ना मैं उनको कहती हूँ कि आ जाएँ आप, लेकिन वो कहते हैं कि नहीं बेटा मेरा वहाँ दिल नहीं लगता, मैं मुझे अकेलापन फ़ील होता है। तो फिर हम ज़बरदस्ती नहीं उनके साथ करते और ना ही हमें करनी चाहिए। तो फिर यही हमने सोचा कि हम वापस ही चले जाएँ, क्योंकि यहाँ पे आके इतना ज़्यादा लॉस हुआ हमारा, अब हम वापस जाके फिर दोबारा से सेटलमेंट करेंगे। ऐसा हुआ कि हम हम ना एक दो साल ना पीछे चले गए हैं, अब हमें रिकवर होने में एक दो साल और लगेंगे। चले खैर कोई बात नहीं, हम तो नेक मकसद से ही आए थे ना, अब हमारा मकसद नहीं पूरा हुआ तो ये अल्लाह की मर्ज़ी है। और ये सब कुछ जो जो भी इंसान की ज़िंदगी में होता है ये उसकी किस्मत में लिखा होता है, नुकसान फ़ायदा जो भी होता है। तो खैर हमने उनकी खिदमत भी की है, उनसे दुआएं भी बहुत ज़्यादा ली हैं, जितना हो सकता था किया है। तो अब हम जाएंगे इंशाल्लाह तीन चार माह बाद वापस और थोड़ा सा सेटलमेंट हो जाएगी। तब तक मैंने अपना काम भी यहाँ पे शुरू करना है। मैंने आपके साथ शेयर भी किया था ना, मैं अपना काम स्टार्ट करने जा रही हूँ। इंशाल्लाह अल्लाह ताला बरकत डालेगा। और आप लोगों ने मुझे इतनी ज़्यादा दुआएँ दी, आप सबका बहुत ज़्यादा शुक्रिया। अल्लाह ताला आप सबको बहुत ज़्यादा खुश रखे और आप सबकी ज़िंदगियों में भी आसानियाँ पैदा करे, आमीन सुम्मा आमीन। और यहाँ पे जो है आ, मैंने ना आज ये मैट्रेस का कवर जो था ना ये धुलवाया था, क्योंकि मंथ में ना ये एक दो दफ़ा मैं लाजमी धुलवा लेती हूँ। और वैसे तो ये वाटर प्रूफ है और ये इतना ज़्यादा ना गंदा भी नहीं होता, लेकिन मैट्रेस के ऊपर ये चढ़ा होना तो आपका मैट्रेस जो होता है ना वो बिल्कुल ठीक रहता है, गंदा नहीं होता, लाइफ उसकी बढ़ जाती है, क्योंकि डबल कवर हो जाता है ना, ऊपर बेडशीट होती है, नीचे मैट्रेस कवर होता है। तो फिर उसके बाद मैं बेडशीट बिछाती हूँ। तो आज ये धुलवाया था और इसके अलावा बेडशीट चेंज करवानी थी, ये सारे काम शाम किए थे और मैंने रेसिपी भी एक शूट करनी थी। मैंने सोचा आपके साथ एक बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी शूट करूँगी आज के व्लॉग में। तो यहाँ पे ना मैंने दो उबले हुए आलू लिए थे और एक कप बेसन लिया था। ये इतनी मज़ेदार रेसिपी थी कि एक ना स्नैक्स की रेसिपी थी, मैंने देखी यूट्यूब पे। आपको पता है यूट्यूब चैनल पे मैं जो रेसिपीज़ देखती हूँ ना, पहले वो मैं ख़ुद ट्राई करती हूँ, फिर मैं अपने फ़ूड के चैनल पर शेयर करती हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक कप बेसन लिया, इसके अंदर नमक डाला, कुटी हुई लाल मिर्च डाली एक एक टीस्पून, और उसके बाद मैंने पिसी हुई लाल मिर्च भी एक टीस्पून इसके अंदर डाली, हल्दी एक चुटकी डाल दी। और इसके अलावा मैंने इसके अंदर शामिल की थी, क्या शामिल किया था, हाँ ज़ीरा और धनिया भी मैंने शामिल करके ना, तो बस इसको मिक्स करके ना वो लेई सी बना ली थी, लिक्विड सा। अच्छा, जो यूट्यूब की recipes होती हैं ना वो आ, मेरी कोशिश होती है कि मैं ना ट्राई करूं, अगर अच्छी बनती हैं फिर ही आपको बताऊं। लेकिन बहुत सारे चैनल्स होते हैं ना वो ऐसे नहीं करते, वो डायरेक्ट आपके साथ शेयर कर देते हैं और वो आपको बताते भी नहीं हैं कि ये रेसिपी सही नहीं है या सही नहीं बनेगी। तो ये बात हालांकि बतानी चाहिए चैनल्स को। मेरा भी चैनल है, मैं आ, अगर मैं गलत शेयर करूँगी ना तो मुझे खुद बुरा लगेगा कि मैं गलत चीज़ क्यों आपके साथ शेयर करूँ। तो खैर मैंने यहाँ पे आ, सारे स्टेप्स को फॉलो किया। उसके बाद मैंने ऑयल डाला फ्राई पैन में, मैंने इसमें अजवाइन और साथ में ज़ीरा डाला। उसके बाद ये लिक्विड वाला जो बेसन था ना, ये उन्होंने कहा था कि इसमें शामिल करना है, मैंने डाल दिया। लेकिन ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा था और इसमें ना पानी डालने की ज़रूरत थी, वो नीचे लगी जा रहा था। फिर मैंने और पानी डाला, मैंने कहा शायद पानी डाल के ये सही हो जाएगा, इसकी गुठलियाँ ख़त्म हो जाएंगी, लेकिन गुठलियाँ ख़त्म ही नहीं हो रही थी। फिर मैंने इसको ब्लेंड किया और उसका स्मूथ सा पेस्ट बनाया। ये देखिए इस तरह से। फिर गुठलियाँ जाके ख़त्म हुई ना, ऐसे गुठलियाँ ख़त्म ही नहीं हो रही थी। फिर मैंने इसको पकाते गई पकाते गई, <laughs> पका पका के मेरा बाजू थक गया, लेकिन ये तो गाढ़ा ही नहीं हो रहा था। मैंने कहा पता नहीं क्या वजह है, तो उन्होंने कहा था कि ऐसे ही पकाना है, तो मैंने कहा चलिए ठीक है। चैनल का मैं ज़िक्र नहीं करूँगी, उनके बहुत ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हैं मिलियंस में, ऐसे अच्छी बात नहीं है मैं उनको <laughs> जो है वो कहूँ कि उन्होंने रेसिपी अच्छी शेयर नहीं की। अच्छा खैर उसके बाद मैंने इसको ठंडा किया बेसन को, उन्होंने कहा था कि इसको ठंडा करना है। उसके बाद आपने दो उबले हुए आलू इसमें ग्रेट करने हैं। कसम से ये रेसिपी बनाने में ना मेरा पूरा दिन ज़ाया चला गया, मैं इतनी ज़्यादा थक गई, इतनी ज़्यादा थक गई। उसके बाद मैं रिज़ल्ट आपको दिखाऊंगी ना, आप हैरान और परेशान हो जाएंगे। उसके बाद फिर मैंने दूसरा आलू भी जो है वो क्रश कर लिया जैसे जैसे उन्होंने बताया। फिर मैंने हरा धनिया कट करके इसके अंदर शामिल कर दिया एक मुट्ठी और इसको अच्छे से मिक्स किया। सेम सेम स्टेप्स को आपने फॉलो करना है। और जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक कर दें अगर आपने लाइक नहीं किया, और चैनल पे न्यू है तो काइंडली सब्सक्राइब भी कर लिया करें ताकि मज़े के व्लॉग्स, recipes और मिनी व्लॉग भी आपको मिलते रहें। उसके बाद मैंने शीट को ग्रीस किया ऑयल के साथ और मैंने कहा ऑयल लगा के तो मैं ना इसके ऊपर कटिंग कर लेती हूँ। उन्होंने प्लेट में कटिंग की थी, मैंने कहा चले मैं शीट में कर लेती हूँ। तो बस फिर मैंने सारा मिक्सचर जो है वो शीट के <laughs> ऊपर रखा और उसको ना ऐसे फैला दिया था। अच्छा, कल के व्लॉग में मुझे एक कमेंट आया कि आप बहुत ज़्यादा बोलती हैं, ये अक्सर कमेंट आता है आप बहुत ज़्यादा बोलती हैं। तो बस आप मुझे ये बताएं कि बोले बगैर भी मैं व्लॉग बना सकती हूँ, अगर ऐसा होता तो मैं ज़रूर बनाती। बोल बोलना पड़ता ही है जब आप व्लॉग बनाते हैं, वीडियोज़ बनाते हैं ना, आप गूंगे होके वीडियोज़ नहीं शेयर कर सकते, गूंगापन तो चलता ही नहीं है यूट्यूब पर। खैर छोड़ें इस बात को। और ये देखिए मैंने कटिंग कर ली यहाँ पर।
और ये मैं इतनी खुश थी कि इतनी ज़बरदस्त रेसिपी आज मैं बना रही हूँ और ये बहुत मेहनत वाली थी। फिर इस तरह से मैंने इन सबको सेपरेट कर लिया, ये देखिए ना थोड़ा सा सेट वेट कर लिया। और ये ना कटिंग बड़ी अच्छी हो जाती है इस तरह से, शीट पे कर लें या फिर किसी भी ट्रे में। तो अगला जो स्टेप था वो ये था कि मीडियम फ्लेम पे ऑयल को गर्म करके ना आपने इसको फ्राई करना है, क्योंकि बेसन ऑलरेडी फ्राई था। मैं ये सोच रही थी कि बेसन दोबारा से भी फ्राई होगा, पता नहीं क्या वजह है। मैंने ज़्यादा हीट ऑयल में नहीं इनको डाला था, मैं मतलब मीडियम फ्लेम पे ही डाला था। और उसके बाद मैं जब इसको उल्टाने लगी ना तो टिक टिक्कियाँ जो थी ना ये वाली, ये टूटना शुरू हो गई। हालांकि मैंने इसको पका के नीचे वाली साइड जब गोल्डन हुई तभी मैंने उल्टाया और ये देखिए सारी टूट के ये तो सारा मिक्सचर बन गया। मैं तो हैरान और सर पकड़ के परेशान कि ये हुआ क्या मेरे साथ, मेरी तो सारी मेहनत बर्बाद होगी। इसलिए मैंने इस व्लॉग का टाइटल यही रखा है कि मेरा <laughs> सब कुछ बर्बाद हो गया। मैं इतनी सच बात है, आपको पता कि रेसिपी जब आप बना रहे हो उसको शूट करना पड़ता है प्रॉपर, और फिर जब आपका ये रिज़ल्ट मिला तो आपकी क्या हालत होती है। फिर मुझे बहुत ही गुस्सा चढ़ा। मुझे नहीं पता था कि क्या रीज़न थी जिसकी वजह से ये रेसिपी ठीक नहीं बनी। हो सकता है उन्होंने सही इस तरह शेयर की हो, मुझसे ही ना सही बनी हो, या फिर हो सकता है ये रेसिपी ही फ्लॉप थी। लेकिन पता नहीं इतने मिलियंस में कैसे व्यूज़ आ जाते हैं अगर फ्लॉप रेसिपी हो तो। अच्छा खैर, तो मैंने आपके साथ शेयर किया ना वीकेंड की रूटीन में आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो आज हम ना Abeeha को फोर्ट में लेके गए थे। ये रात का टाइम है। Abeeha ना दरअसल काफ़ी अरसे से, काफ़ी दिनों से बेचारी कह रही थी कि मम्मा मुझे कहीं जाना है, मुझे बाहर घूमने ले चलें कहीं। यहाँ पे आपको पता है कोई स्पॉट ही नहीं है जहाँ हम ले चलें इसको। लाहौर में होती थी, वहाँ डेली ही हम लोग पार्क जाया करते थे वॉक करने के लिए, ये भी बहुत इंजॉय करती थी। इसके अलावा मॉल्स में जाती थी, फिर इसको ज़ू भी अक्सर ले जाते थे। काफ़ी पॉइंट्स हैं वहाँ पर आपको पता लाहौर में, तो यहाँ पर तो कुछ भी नहीं है ना, तो फिर वो बहुत बोर होती है। आपको पता है Abeeha को बहुत जल्दी है लाहौर वापस जाने से, वो रोज़ाना वो कहती है बाबा कब लाहौर जाएंगे, कब लाहौर शिफ्ट होंगे, वो उसको बहुत जल्दी पड़ी हुई है। क्योंकि वहाँ पे ऑल टाइम इसका इंजॉयमेंट होती होती थी ना, पार्क जाते थे इस बहाने ये अपने डियर देखती होती थी, इंजॉय करती थी और हम वॉक कर लेते होते थे, बस इस वजह से। तो खैर बड़ी मुश्किल से आज हम इसको ले ही आए थे यहाँ पे। और ये दूसरी दफ़ा ऐसे हुआ कि हम रेस्टोरेंट गए हैं इसको लेके, जब से आए हैं ना, एक साल हो गया हमें, तो ये सेकंड टाइम हम इस रेस्टोरेंट में आए थे। इस रेस्टोरेंट में आने का मकसद सिर्फ Abeeha को घुमाना था, क्योंकि इधर झूले वगैरह लगे हुए हैं ना बच्चों के, काफ़ी बड़ा सा ग्राउंड है, फिर वहाँ पे झूले ले लेती है। इसके अलावा बर्ड्स वगैरह भी इन्होंने ना रखे हुए हैं। तो इसके अलावा खाना भी इनका अच्छा होता है, मज़े का होता है। तो भाई भाभी मुझे ना कह रहे थे कि अगर Abeeha को घुमाने लेके जाना हो तो यहाँ पे ले जाया करो, खाना भी खा लिया और साथ घूम फिर भी ले। मैंने कहा जाना जाने को तो बंदा चला जाता है, लेकिन ये कि पैसे हों तो फिर ही बंदा जाए ना, तो फिर बजट मैनेज करना भी मुश्किल हो जाता है। खाना खा, खाने का इतना बिल बन जाता है, बंदा क्या करे। तो बस फिर इसको ज़ाहिर है बच्चों की खातिर तो फिर इंसान कमाता है ना, तो बच्चों पे तो लगानी चाहिए ना, एक ही तो है, उस पर नहीं लगाएंगे तो फिर किस पे लगाएंगे। तो इतने दिनों से बेचारी रिक्वेस्ट करी थी, तो आज फाइनली उसकी बात पूरी होगी। फिर उसको आइसक्रीम भी खिलाई, खाना भी खिलाया, काफ़ी इंजॉय किया ना हम लोगों ने बाहर आज। बस फिर रात को हम लोग घर वापस आ गए थे। तो यही था मेरा आज का छोटा सा व्लॉग।
वाह, ये कहाँ से लाई हो?
ये मैं वहाँ से चुपके से तोड़ा है।
किसी के घर से तोड़ के लाई हो?
नहीं, स्कूल से।
कौन से स्कूल से?
स्कूल के बाहर लगे हुए थे।
इधर कौन सा स्कूल? City school?
नहीं, कॉलेज लगा हुआ था, ओ जी ई ऐसे लिखा हुआ था कुछ।
<laughs> ये किसके लिए लाई हो, मम्मा के लिए कि बाबा के लिए?
किसी के लिए नहीं।
किसी के लिए भी नहीं। चल गंदी, ये ले ले, गोदी ले लो, गंदी बच्ची।
या।